हाव डो फीक्स सैमसंग नोट ट्विंटी स्क्रीन फ्लिकरिंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज कि इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है स्क्रीन फ्लिकरिंग प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं यहां पर दोस्तों आपने कई बार नोटिस क्या होगा आपके दिवाइस में कभी कभार इस तरह के का इसव आज आ जाते हैं ठीक है तो स्क्रीन फ्लिकर करते दोस्तों उसमें आपको एक तो हे सफ़े करे मेरी नर्त अगर हाड़ वेर में एक बशृ स्क्रीन फ्लिकर करते हैं चै верхка by desarroll और या फिर आपका डिस्प्ले ख्रण ह refresh में तो उस स्थम्रे दोस्तों आपको स्क्रीन फ्लिकर करते हुए नजरा जाएगा तो दो दौस्त है स्क्रीन फ्लिकर करने का reasons यही कुछ यहाँ पर जाने को मिल जाते हैं ठीक है तो अगर आपके screen भी flickr करें तो आप इस वीडियो को अन तक जरूर देखें मैं आपको solutions बताऊंगा जो कि आपको follow करना है उसके बाद दोस्तों देखेगा आपका अलग से मैं solution बता दूंगा क्या करना चाहिए तो आप उस जिसको follow कीजेगा ठीक है वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करते हुए bell icon को click करें और अगर आप online पेसा कामाना चाते हैं तो वीडियो description पर link मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले चीज़ दोस्तों यहाँ पर screen flicker यहाँ पर अगर कर रहे हैं तो उसको कैसे fix करना है तो आप अपने mobile को सबसे पहले check करके देखें कि उसमें किटना storage बचा हुआ है तो उसके रहे दोस्तों simply setting पर जा सकते है फाइल manager पर जा सकते हैं चेक कर सकते हैं आपका storage fully है या फिर खालिए तो कई बार दोस्तों इस तुर इस फुली रहते हैं हमारी दिवाइस में तो आपको क्या करने है। जो क्षेच रहे थे मोबाईल का उनको डिलेट करने है आँ और नहीं इन्सेचाओ ऑप ज्यादा है तो आपको अनुप ऍधायी का रेट करने प्रेज्ट इस पेश खाली होना चाहिए उसके बाद दोस्तों आपके जो मुबाइल है उसमें जो भी अप्लिकेशन से उसको अपडेट करकी यूज़ करें कम अप्लिकेशन होगा अच्छा रहेगा उसको अप्डेट करके आप यूज़ कर सकते तो अपडेट वर्जन का mobile software में जाएए और mobile software को भी update कर दीजिए तो यह सारे चीजे अगर आप एक ही साथ में करते तो आपका screen flickering problem solve हो जाएगा ठीक है तो screen flicker का problem दोस्तों कुछ इस तरीके से आप solve कर सकते हैं अगर software के related कुछ भी issue है अगर software update करने के बाद fix हो जाता है ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों यहां पर आपको क्या करना है setting पर जाना है scroll down करना है general management पर जाके reset option select करने और उसके बाद factory data reset कर देना है ठीक है factory data reset करने के बाद दोस्तों check करके देखें आपका screen flicker issue fix हो जाएगा बाई इनी चांस अगर आपको problem आते हैं तो दोस्तों वह यहां पर बेसिकली hardware का issue हो सकते है ठीक है screen crack है या फिर कोई भी hardware के related में अगर problem आ जाते हैं कोई भी circuit mirror boat में या फिर किसी भी तरह का issue हो सकते हाडवेर के related तो उसके वज़द से होते हैं ठीक है कई बार दोस्तों screen flicker उसी वज़द से भी करते हैं तो आपको क्या करना है कोई भी service center पर जाना है अगर phone अभी warranty पे तो free में भी आपका problem fix हो जाएगा अगर warranty खटा मच चुका है तो आपको यहाँ पर जाके किसी भी technician के पास या फिर service center पर जाकी भी आप problem को solve कर सकते हैं ठीक है क्योंकि दोस्तों यहाँ पर software से अगर काम नहीं बना तो आपको hardware ली fix करना पड़ेगा यह problem को ठीक है तो यह सारे चीज़ा आप फोलो कर सकते हैं तो इस वीडियो के अंदर पर दोस्तों मैंने software के related आपको solution दिया है अगर कुछ भी problem software के वज़त से हो रहा है तो आपको क्या करना है अगर hardware के वज़त से हो रहा है तो आपको क्या करना है ठीक है उमीद करते हैं आपको यह वीडियो बसना होगा thanks for watching